अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब। तो कैसे हैं आप लोग? अभी इस वीडियो में बात करेंगे सऊदी अरब की बहुत सारी न्यूज़ है, प्लस वीज़ा से रिलेटेड न्यूज़ आ चुकी है। फाइनली जो सऊदी गवर्नमेंट ने अनाउंसमेंट किया था कि आप टिकट लेंगे तो उसी में वीज़ा भी आपका इंक्लूड रहेगा। सऊदी अरब घूमने का मौका बहुत ही अच्छा है। तो पूरी अपडेट जानते हैं। चैनल अपने चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो शेयर कीजिएगा। अगर आप मेरी वीडियो फेसबुक पे पेज, पेज पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो भी कीजिए, वीडियो शेयर भी कीजिए, और नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, और कुछ पूछना हो तो कमेंट कर सकते हैं। बाकी मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। आइए न्यूज़ जानते हैं। न्यूज़ जानने से पहले मैं आपको याद दिला दूं, आज से चार पाँच छः दिन पहले मैंने अपडेट शेयर किया था आप लोगों को कि सऊदी गवर्नमेंट ने नया अनाउंसमेंट किया है कि अगर आप सऊदी घूमना चाहते हैं तो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन ये लोग ला रहे हैं, और आप लोगों के लिए फ्री वीज़ा का ऑप्शन ये लोग ला रहे हैं। सबसे अच्छी बात क्या है कि अगर आप सऊदी अरब का टिकट लेते हैं, फ़्लाइट टिकट सऊदी एयरलाइंस या फ्लाइनस का, इन्होंने नया भी जोड़ा है, तो आप सऊदी अरब फ्री में घूम सकते हैं चार दिनों के लिए। यहाँ पर मैं आपको अपडेट शेयर करता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे आप देख लीजिए जो अपडेट है, how to apply transit visa Saudi Arabia. ठीक है, तो ये पूरा डिटेल लिखा है। मैं आपको बोलूँगा अगर आपको तसल्ली से जानना है वीज़ा के बारे में, अप्लाई करना है कैसे, क्या क्या डिटेल है, एक एक चीज़ें समझाई गई है। अगर बोलेंगे तो मैं इस पर एक प्रॉपर वीडियो बना दूंगा आप लोगों के लिए, इंशाल्लाह पक्का मैं वीडियो बना दूंगा। तो ये डिटेल यहाँ पर दिया गया है प्रॉपर, कैसे कैसे बुक करना है, क्या है नहीं है। इसी के साथ सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से जो अपडेट दिया गया देख सकते हैं, सऊदी अरब ने यात्रियों के लिए ऑनलाइन ट्रांजिट वीज़ा शुरू कर दिया गया है और यहाँ पर नया सेवा भी शुरू हो चुका है अल्हम्दुलिल्लाह। तो यहाँ पर देख लीजिए, ये आज से जो ऐलान हो चुका है। और आपको मैं ट्विटर पे भी लेकर के जाता हूँ, जो कि ऑफिशियली jawazat की तरफ से बताया गया है, जो मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। देख सकते हैं jawazat से तीन घंटे पहले बताया गया है, the electronic transit visa for passengers on stop overs, visit visa on stop overs. तो देख सकते हैं the electronic transit visit visa for passengers on stop overs, इन्होंने नया नाम दिया है। तो यहाँ पे जो एडवांटेज है आप देख सकते हैं, टोटल चीज़ लिखा हुआ है यहाँ पे, प्रॉपरली अच्छे से लिखा हुआ है, क्या क्या है फैसिलिटी आप देख सकते हैं यहाँ पे। कि यहाँ पे आप जो है वीज़ा देखिए, लगभग मेरे हिसाब से ये फ्री बोल रहे हैं, लेकिन 97 riyal चार्ज इस वीज़ा का। जैसे ही आप सऊदी एयरलाइंस का टिकट बुक करते हैं या फ्लाइनस का टिकट बुक करते हैं, यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है, अगर आप देख सकते हैं या देख सकते हैं the electronic platform of Saudi Airlines and Flynas, अगर आप टिकट बुक करते हैं, देख सकते हैं book your ticket then apply for this visa through. तो यहाँ पे ऑप्शन है आप ऑटोमेटिक करके, तो यहाँ पे जैसे ही आप सऊदी एयरलाइंस और फ्लाइनस का टिकट बुक करेंगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन आ जाएगा और आपको चार दिनों के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट सऊदी अरब घूमने का ट्रांजिट वीज़ा मिल जाएगा। और इसकी वैलिडिटी अगर आप ले लेते हैं तो लगभग तीन महीने की है, तीन महीने के अंदर कभी भी आप ट्रांजिट वीज़ा का यूज़ कर सकते हैं।
चार दिन सऊदी अरब के अंदर रह करके। ध्यान रहे इस वीज़ा में आप हज नहीं कर सकते, इस वीज़ा में आप हज नहीं कर सकते। और ये वीज़ा लेने के बाद आपको सऊदी अरब एक्सपायरी डेट से पहले छोड़ना पड़ेगा आपको। चार दिन की जो वैलिडिटी होती है, ज़्यादातर फ़्लाइट्स वगैरह रात में होता है, बारह बजे साढ़े ग्यारह बजे होता है, तो वो फ़्लाइट आप लेके निकल जाओ सऊदी अरब से बाहर, बस काम ख़त्म आपका। तो इस वीज़ा पे आप बहुत कुछ घूम सकते हैं, देख सकते हैं the holder can perform Umrah during stay in the kingdom. आप घूम सकते हैं, आप सऊदी अरब का कोई भी कोना घूम सकते हैं चार दिनों के अंदर में, आप उमरा कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें जो जो भी बहुत सारी एक्टिविटीज़ है वो कर सकते हैं। ये अच्छा मौका है अल्हम्दुलिल्लाह। फाइनली इन्होंने एडवांटेज दे दिया है और इसका फ़ायदा भी हमारे अजनबी भाई खासकर मुस्लिम लोगों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा, खासकर इंडिया से, पाकिस्तान से, सभी देशों से ज़्यादा फ़ायदा होगा। ये हर एक देशों के लिए लागू किया गया है खास करके यहाँ पे। और सबसे बेनिफिट क्या है ना कि ये देख लीजिए, इसकी जो कुछ शर्तें हैं तो वो भी शर्तें मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको समझाऊंगा। ये वैसे मैं आपको यहाँ पर देख रहे होंगे, मैं बहुत सारी शर्तें हैं इसमें, सिंपल सिंपल से इन्होंने बस अपडेट दिया है लेकिन डिटेल नहीं दी इन्होंने। हम आपको बताएंगे नेक्स्ट वीडियो में प्रॉपर तीन चार मिनट का जल्दी समझाने की कोशिश करेंगे अच्छे से। अगली अपडेट है जो सऊदी अरब का बताया जा रहा है, सऊदी अरब में गैस गैस साठ फीसदी और बढ़ाने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि सऊदी अरब में जैसे कि पेट्रोल का आपका डिमांड ज़्यादा रहता है, लेकिन सऊदी अरब में देखा जाए तो लगभग चार हज़ार किलोमीटर लंबी पाइपलाइन, गैस की पाइपलाइन बिछाई गई है, जिससे सऊदी अरब में साठ परसेंट से भी ज़्यादा गैस बढ़ाने का कोशिश कर रहे हैं। मतलब सऊदी अरब अब गैस पर ध्यान देने लग गया है और गैस की इनकी वैलिडिटी बढ़ने वाली है, मतलब और सारा गैस स्टॉक करने वाले हैं स्पेशली। इसी के साथ मैं अगली न्यूज़ आपको शेयर करूंगा। अगर आप सऊदी अरब में हैं, उमराह पर जाने वाले हैं, हेल्थ इंश्योरेंस से लेकर रिलेटेड न्यूज़ है आपके सामने मैं शेयर कर रहा हूं। अगर आप इस साल उमराह करने का सोच रहे हैं तो हेल्थ इंश्योरेंस कराना चाहते हैं या करना चाहते हैं कि किसी भी तरह का धोखाधड़ी में ना फंसें और हंड्रेड परसेंट जो भी आपका मेडिकल टेस्ट वगैरह है कुछ भी कराते हैं तो ऑफिशियल तरीके से कराएं। अपडेट दिया गया, देख सकते हैं यहाँ पर ऑफिशियली ट्विटर पे मैं आपको दिखा रहा हूँ। The Umrah insurance certificate of for pilgrims coming the from abroad abroad, मतलब बाहर देश से आने वालों के लिए ये इन ये देख सकते हैं इंश्योरेंस सर्टिफिकेट बनाया गया है, इंश्योरेंस कार्ड बनाया गया है। जो भी लोग उमरा पे आते हैं उन लोगों के लिए स्पेशली कार्ड बना करके दिया जाएगा, वो उनके पास में रहेगा, इनसे उनका बहुत सारा बेनिफिट होगा। अगली अपडेट मैं आपको शेयर करूंगा। अगर आप गलत काम करते हैं तो भाई आप पकड़े जाओगे, सीधा सीधी बात है। यह काम करते पकड़े गए तो सीधे भेज दिए जाओगे जेल से, वापस भी आप नहीं आने वाले। जेल के साथ एक लाख riyal का जुर्माना भी लगाया जाएगा। तो हुआ क्या है, होता है सऊदी अरब में भीख मांगने वाले लोग बहुत सारे घूम रहे हैं आजकल। तो इन्होंने अवेयरनेस के लिए, क्योंकि हज सीजन आने वाला है तो हज सीजन से पहले पहले ये लोग वार्निंग देते रहते हैं कि किसी भी हाल में ऐसे लोगों के साथ दूरी बना कर रखिए जो आप पैसा मांगते हैं या कुछ सामान रोड पर बेच रहे थे, ऐसे लोगों के साथ आप कनेक्ट में मत आइए, वरना आपको भी प्रॉब्लम हो सकता है। तो वही अपडेट दे रहे हैं कि ऐसे लोगों को आप पैसा मत देना रास्ते में चलते हुए लोगों को, ताकि आप उनसे बचो, वैसे आपको भी फ़ाइन होगा, जो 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 इस तरीके का काम करेगा उसको तो फ़ाइन होगा ही होगा। अगली अपडेट मैं आपको शेयर करूंगा जद्दा से है, Indian लोगों के लिए। तो Indian भाई जो भी हैं जद्दा में Indian लाइव फेस्टिवल हो रहा है, म्यूज़िक फेस्टिवल, जिसमें हमारे बहुत सारे Indian म्यूज़िकल वाले जो भी हैं Indian, बहुत सारे लोग भारत के सुर सुर गायक कुमार सानू और भी बहुत सारे श्री कुमार जद्दा में लाइव कलाकार दिलीप और कई भारतीय संगीत कार्यक्रम पेश करेंगे। ठीक है, तो आप अगर सऊदी अरब में हैं देख सकते हैं सऊदी अरब, भारत, पाकिस्तान और गुड बांग्लादेश के मीडिया के साथ जद्दा में प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया गया है। तीन फरवरी को जद्दा में इवेंट होने वाला है जिसमें बहुत सारे इंडियंस लोग रहेंगे और इंडियंस की सिंगिंग कोई भी पता है फिर तो वहाँ पे बहुत फ़ायदा है। अब बहुत सारे लोग इसका प्रचार भी कर रहे हैं, तो आप लोग भी जाइए, जाकर इसका लुत्फ़ उठाइए। बिल्कुल मैं अपडेट इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि Indian की बात है, बताना ज़रूरी होता है, अच्छा रहता है। अगली अपडेट ताबुक से, देखो गाड़ी ठोक करके भाग गया। ताबुक में नागरिक को मतलब सऊदी को टक्कर मार कर भाग रहा था चालक, ठीक है, मतलब ड्राइवर भाग रहा था, गिरफ्तार किया गया। यहाँ पर बताया जा रहा है कि वीडियो बना लिया किसी ने जो एक्सीडेंट किया और वो भाग रहा था, उसको पकड़ लिया पुलिस ने। जब भागने की क्या ज़रूरत, कहीं भी भाग एक्सीडेंट होए तो गाड़ी को वहीं पर छोड़ दो, भागने की ज़रूरत नहीं है। वैसे भागने वाला शख्स कोई भी नहीं हो सकता, हंड्रेड परसेंट ये सऊदी ही होगा, क्योंकि अगर कोई अजनबी ठोकता है तो गाड़ी को वहीं पर रोक देता है, कहीं भागता नहीं है। कभी आप भागे हो गाड़ी ठोकने के बाद? भागे हो आप? मेरे को कमेंट करना। अगली अपडेट मैं शेयर करूँगा। सऊदी अरब में लगभग का बहुत सारे लोगों का इस्तेमारा एक्सपायर हो जाता है। अगर इस्तेमारा, बहुत सारे लोग हमारे भाई लोगों के पास ना नया नया कार है, पुराना पुराना कार है, तो नया कार का तो इस्तेमारा मतलब जो जो आपका आरसी है वो एक्सपायर तो होता नहीं है, तो जिसका एक्सपायर हो जाता है तो क्या उस पर फ़ाइन आएगा? भाई बिल्कुल फ़ाइन आता है, टाइम से जा कर के रिन्यू कराया कीजिए, वरना आपको उस पर फ़ाइन वगैरह आ जाएगा। साठ दिनों का टाइम होता है, वरना सौ riyal का जुर्माना आता है उसके अंदर अंदर। अगर आपका एक्सपायर है तो जा कर के अपडेट कराइए। अगर दो महीना, तीन महीना, छः महीना, वैसे बहुत बहुत कम ही लोगों का एक्सपायर होता है हमारे अजनबी भाई लोगों के लिए, ठीक है। तो ये थे कुछ न्यूज़ आपको शेयर किया हूँ, वीज़ा से रिलेटेड न्यूज़ आई है, बहुत अच्छा लगा मेरे को और इससे हमारे बहुत सारे Indian का फ़ायदा होने वाला है। तो कल की वीडियो में आपको शेयर करूंगा कि इसका जो पूरा डिटेल है, क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी अगर आप वीज़ा वगैरह लेते हैं, सो मैं आपको अच्छे से समझा सकूंगा पूरा डिटेल, क्योंकि आज तो ये अपडेट आई है प्रॉपर, लेकिन इसका छानबीन करेंगे, अच्छे से देखेंगे, then आपको हम समझाएंगे। क्योंकि आप अगर अभी जाएंगे सऊदी एयरलाइंस की वेबसाइट पे, मैं भी गया था तो मुझे भी अभी ये ऑप्शन वहाँ पर नहीं दिखा है, शायद सर्कुलर आए सऊदी एयरलाइंस का, then वहाँ पे अपडेट हो, फिर हंड्रेड परसेंट वहाँ पे वर्किंग करेगा ये वीज़ा, फ्री वीज़ा का ऑप्शन। बट नाइन्टी सेवन या नाइन्टी टू riyal इसमें चार्जेस है, ठीक है। बहुत शुक्रिया, वीडियो शेयर कीजिए, लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब। अल्लाह हाफिज़।